नमस्कार, आज हम 10 नवंबर 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, press the bell icon. PDF आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रशासनिक और बजटीय प्रश्नों पर संयुक्त राष्ट्र की सलाहकार समिति के लिए किसे चुना गया है? Who has been elected to the United Nations Advisory Committee on Administrative and Budgetary Questions? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, विदिशा मैत्रा। यह इंडिया के लिए यूनाइटेड नेशन में एक बहुत बड़ी जीत है और इंडियन डिप्लोमेट विदिशा मैत्रा, जिन्हें अभी हाल ही में यूनाइटेड एडवाइजरी कमेटी के एडमिनिस्ट्रेटिव एंड बजटरी क्वेश्चंस के लिए इलेक्ट किया गया है। यह एक सब्सिडरी ऑर्गन है जनरल असेंबली का, ए सी ए बी क्यू, ठीक है। और जो जनरल असेंबली जो है 193 मेंबर है इस असेंबली में, और यह अपॉइंट करती है एडवाइजरी कमेटी का हेड का जो मेंबर्स होते हैं उनको। और अभी ये हाल में जो मेंबर बनी है विदिशा मैत्रा। ये जो फिफ्थ कमेटी जो होगी जनरल असेंबली की, जो कि डील करेगी एडमिनिस्ट्रेटिव और बजटरी इश्यूज पर, जिसे रिकमेंड किया जाएगा मैत्रा के द्वारा, विदिशा मैत्रा के द्वारा। और इनका जो टर्म है वह 1 जनवरी 2021 से स्टार्ट होगा और 3 साल का इनका टर्म है। और यह जो विक्ट्री है यह उस टाइम पर आई है, एक्चुअली ये जो विक्ट्री है कम्स एज जब इंडिया जो है वह you United Nation Security Council का नॉन परमानेंट मेंबर जो है वह 2 साल के लिए चुना गया है। और इनका जो टाइम पीरियड स्टार्ट होगा इंडिया का वह जनवरी 2021 से स्टार्ट होगा। अगर हम ए सी ए बी क्यू के बारे में जानें तो इसके अंदर 16 मेंबर्स होते हैं। यह मेजर फंक्शंस जो होते हैं उनके बारे में जानते हैं। ये जो एडवाइजरी कमेटी जो होती है वह एग्जामाइन करती है रिपोर्ट्स, बजट जो भी सबमिट की जाती है बजट से रिलेटेड सेक्रेटरी जनरल के द्वारा। मतलब जो जनरल असेंबली का जो सेक्रेटरी जनरल होता है उसके द्वारा बजट से रिलेटेड जो भी रिपोर्ट सबमिट की जाती है उसको एग्जामाइन की जाती है इस एडवाइजरी कमेटी के मेंबर्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा उच्च न्यायालय यूट्यूब चैनल पर अपनी न्यायिक कार्रवाई को लाइव करने वाला भारत का पहला उच्च न्यायालय बन गया है? Which high court has become the first high court in India to live stream its judicial proceeding on YouTube channel? और इसका सही आंसर है option D, Gujarat high court जो है वह यूट्यूब पर अपनी जो प्रोसीडिंग्स होगी, जुडिशियल प्रोसीडिंग, उसको लाइव टेलीकास्ट करेगा।
गुजरात हाई कोर्ट जो है वह फर्स्ट ऐसा हाई कोर्ट है जो कि अपनी जुडिशियल प्रोसीडिंग को यूट्यूब चैनल पर लाइव स्ट्रीम करेगा। गुजरात के बारे में कुछ हम रिवीजन करें तो जो मुंद्रा पोर्ट है वह गुजरात में ही स्थित है। गुजरात ने बेस्ट परफॉर्मिंग स्टार्टअप के लिए बेस्ट अवार्ड जीता है। क्वालिटी कंट्रोल लैब जो है सी फूड एक्सपोर्ट के लिए वह गुजरात में ही स्थित है। नीति आयोग के द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है जिसका नाम है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, यह उसमें गुजरात ने टॉप किया है। गुजरात गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है मुख्यमंत्री महिला utkarsh योजना। गुजरात ने ही अनाउंस किया है digtal Seva Setu programme rural areas के लिए। गरबा फोक डांस जो है वह गुजरात में परफॉर्म किया जाता है। और चांदी पाडवो यह एक फेस्टिवल है, यह भी गुजरात में सूरती जो सूरत सिटी है उनके जो लोग हैं सूरत के वो लोग सेलिब्रेट करते हैं। गुजरात में ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भी कई इनिशिएटिव लॉन्च किए हैं, जैसे किसान सूर्योदय योजना, Arogya one and Arogya Kutir, Sardar Patel zoological park और जियोडेसिक एवियरी डॉम और रोपैक्स टर्मिनल। स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो chief minister Vijay Ramniklal Rupani, governor Acharya Devvrat हैं। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह Vansda national park, black buck, Gir national park और मेराइन नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू की गई है? अटल बीमित व्यक्ति Kalyan Yojana is in a news, it is launched by which of the following? और इसका सही आंसर है option B, employees state insurance corporation के द्वारा अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना जो है वह लॉन्च की गई है। ई एस आई सी जिसके द्वारा एक्सटेंड कर दी गई है अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना जुलाई 2020 से लेकर जून 2021 तक। ई सी आई कॉरपोरेशन जिसने लॉन्च की थी यह स्कीम जुलाई 2019 में। इस स्कीम के तहत जो भी इंश्योर्ड पर्सन होगा, ठीक है, जो अनएम्प्लॉयमेंट हो चुका है मतलब उसकी जॉब जा चुकी है, उसे गवर्नमेंट के द्वारा रिलीफ प्रोवाइड किया जाएगा। जो भी उसकी एवरेज पर डे अर्निंग होगी उससे 25% उसको और रिलीफ एक्स्ट्रा करके दिया जाएगा। आइए अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना के बारे में जानते हैं जानते हैं। यह एम्प्लॉयज़ स्टेट इंश्योरेंस के द्वारा इसे अप्रूव किया गया था इस स्कीम को, और ये जो स्कीम जो है वह इंश्योर्ड पर्सन्स के लिए पर्सन्स के लिए है जो कवर्ड की जाती है under the employees state insurance act 1948 के तहत।
मेन इसका एम यही है कि यह फाइनेंशियल सपोर्ट करती है उन लोगों को जिनके पास जॉब नहीं है, जो अपनी जॉब लॉस्ट कर चुके हैं। जो बेनिफिशरीज जो इंश्योर्ड किए जाते हैं इस स्कीम में, वह एम्प्लॉयज़ स्टेट इंश्योरेंस एक्ट 1948 के तहत दो साल के लिए इसके तहत आते हैं, जिन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड किया जाता है। ईएसआई के बारे में जानते हैं। यह एक सेल्फ फाइनेंसिंग सोशल सिक्योरिटी और हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। यह एक ऑटोनॉमस कॉरपोरेशन है, मतलब स्टैचुरी के द्वारा इसे किसी एक्ट के द्वारा इसे बनाया गया है और यह ministry of labour and employment के तहत काम करती है। इसे मैनेज किया जाता है एम्प्लॉयज़ स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के द्वारा और जो इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वह एम्प्लॉयज़ जो ई एस आई जो है, ठीक है, उसके एक्ट 1948 से लिए गए हैं, मतलब इसके तहत जो है यह रूल्स एंड रेगुलेशन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागरमाला परियोजना निम्नलिखित में से किस मंत्रालय की एक पहल है? तो सागरमाला प्रोजेक्ट जो है वह इनिशिएटिव है ministry of port shipping and waterways का, ऑप्शन ए। सागरमाला जो प्रोजेक्ट है, ठीक है, उसके बारे में हम पहले थोड़ा जानते हैं। सागरमाला प्रोजेक्ट जो है वह डेवलप करता है पोर्ट्स इंडिया के कोस्ट के आसपास, जो पूरा कोस्ट है, ठीक है, पचहत्तर सौ किलोमीटर की जो लॉन्ग कोस्ट लाइन है वहाँ पर पोर्ट को लीड करने का जो डेवलपमेंट का काम है वह मेनली इनिशिएटिव है सागरमाला के तहत। इसका जो एम है वह ये है कि इंटर मॉडल सॉल्यूशन के तहत के साथ डेवलपमेंट रीजन की जो भी नए डेवलपमेंट रीजन हैं उनकी एक्सेस को और डेवलप करना, मतलब, मतलब नए सॉल्यूशंस के साथ और जो नए डेवलपमेंट रीजन के साथ, ठीक है, नए रीजन्स को डेवलप करना। मेन काम यही है कि डेवलपमेंट करना, ठीक है, ऑप्टिमम सॉल्यूशन प्रोवाइड करना, ऑप्टिमम मॉडल यूज़ करना डेवलपमेंट के लिए और एनहांस करना कनेक्टिविटी, <clears throat> कनेक्टिविटी को एनहांस करना, ठीक है, जैसे कि एक्सपेंशन करना रेल का, इनलैंड वाटर का, कोस्टल और रोड सर्विसेज का। अगर हम बात करना है सागरमाला के लिए जो नोडल मिनिस्ट्री है वह ministry of ports shipping and waterways है। अगर हम स्टेट गवर्नमेंट की बात करें तो सागरमाला जो भी स्टेट्स होते हैं, जैसे गुजरात हो गया, उसकी कोस्टल लाइन हो गई, ठीक है, तो स्टेट गवर्नमेंट जो है वो सेटअप करती है स्टेट सागरमाला कमेटी, ठीक है, जिसे हेड किया जाता है चीफ मिनिस्टर और जो भी चार्ज ऑफ पोर्ट्स के मिनिस्टर्स होते हैं उनके द्वारा। अगर हम सेंट्रल लेवल पे बात करें तो सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी को सेटअप किया जाता है सागरमाला प्रोजेक्ट्स के लिए। और अभी ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि पहले इस मिनिस्ट्री का नाम था मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग, लेकिन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसका नाम बदलकर अब ministry of port shipping and waterways रख दिया है। और ये जो मिनिस्ट्री है वह रिस्पॉन्सिबल है पोर्ट्स और वाटरवेज के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, केसर कटोरा समाचारों में है, यह किस राज्य से संबंधित है? और इसका सही आंसर है option D, Jammu and Kashmir से संबंधित है सैफरॉन बाउल। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जो सैफरॉन बाउल है वह मेनली जम्मू एंड कश्मीर में ही लिमिटेड जोग्राफिकल एरिया में ही फैला हुआ है, ठीक है। लेकिन न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अब इसे नॉर्थ ईस्ट के सदर्न मोस्ट यांग यंग जो रीजन है सिक्किम का, वहाँ पर भी इसे एक्सपेंड किया जा रहा है, मतलब वहाँ पर इसे फैलाया जा रहा है, स्प्रेड किया जा रहा है इस कस्टम को सैफरॉन बाउल वाले, क्योंकि अभी तक ये सिर्फ रेस्ट्रिक्टेड था जम्मू वो कश्मीर के ही जगह पर। अब न्यूज़ में यह इसीलिए है क्योंकि इसे नॉर्थ ईस्ट जो है वहाँ पर जल्द ही इसे एक्सपेंड किया जा रहा है। इसके सीड्स जो है वह ट्रांसपोर्ट किए गए हैं कश्मीर से सिक्किम को, और सेम जो एनवायरनमेंट है वह सेम है, और वहाँ पर ये सीड्स जो है वो फ्लावरिंग भी हो रहे हैं नॉर्थ ईस्ट के सदर्न पार्ट के यांग यांग एरिया में। सैफरन प्रोडक्शन जो है वह काफ़ी टाइम से लिमिटेड और जोग्राफिकल एरिया इसका Jammu and Kashmir union territory ही रहा है। जो पैम्पोर रीजन है इंडिया में वह कॉमनली जाना जाता है सैफरन बाउल के रूप में। कश्मीर का यह एरिया है पैम्पोर रीजन, जिसे कश्मीर बाउल के नाम से, कश्मीर सॉरी सैफरन बाउल के नाम से जाना जाता है। और जो इसका प्रोडक्शन होता है मेनली उसके अलावा पैम्पोर के अलावा बुदगांव, श्रीनगर और किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में होता है। अगर हम बात करें नॉर्थ, जिसे बोलते हैं NECTAR, North East Centre for Technology Application and Reach, यह एक ऑटोनॉमस बॉडी है department of science and technology के तहत, ठीक है। यही मेनली काम कर रही है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में सैफरॉन को ग्रो करने में। और, और जो क्लाइमेट है, जो कश्मीर में क्लाइमेट है पैम्पोर में, ठीक है, वही सेम क्लाइमेट जो है वह सिक्किम, सिक्किम के यंग यंग में प्रोवाइड किया जा रहा है ताकि यहाँ पर भी सैफरॉन का कल्टीवेशन हो सके। नेशनल मिशन ऑन सैफरॉन, इसका मेन फोकस यही है कि सैफरॉन की फार्मिंग को इम्प्रूव करना। कुछ रिवीजन जम्मू कश्मीर के बारे में। अभी हाल ही में यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर ने थर्ड फेज स्टार्ट किया है बैक टू विलेज प्रोग्राम का। जम्मू कश्मीर ने लॉन्च किया एक ऑनलाइन पोर्टल जिसका नाम है स्पैरो। इंडिया का पहला कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट जो है वह जम्मू कश्मीर में ही सेटअप किया गया है और यहाँ पर ही लॉन्च किया गया है बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर प्रोग्राम। और यहीं पर सिया का 2021 जो कॉन्फ्रेंस है वो होगी, मतलब annual school international Asia area congress का 50वां एडिशन 2021 में जम्मू कश्मीर में ही होगा। जम्मू कश्मीर में ही लॉन्च किया गया है my town my pride programme. और नेक्स्ट पॉइंट है जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया सेल्फी विद डॉटर कैंपेन। अगर हम स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वह मनोज सिन्हा हैं। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह Dachigam Hemis Kishtwar city forest Salim Ali national park है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यात्री बसों के लिए fire detection and suppression system किसने विकसित किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी डीआरडीओ। डीआरडीओ ने डेवलप किया है fire detection and suppression system for passenger buses. Passenger buses के लिए फायर डिटेक्शन और सप्रेशन सिस्टम जो है वह डीआरडीओ के द्वारा ही विकसित किया गया है और अभी इसका डेमोन्स्ट्रेशन जो है वह डीआरडीओ भवन में किया गया है। डीआरडीओ भवन पर जो पैसेंजर बसेस हैं उन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने प्राइड स्टेशन पेश किया है जो ट्रांसजेंडर समुदाय को समर्पित है? और इसका सही आंसर है option B Noida metro rail corporation. Option B Noida metro rail corporation has inaugurated pride station जो कि डेडिकेटेड है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को। नोएडा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन जिन्होंने अभी हाल ही में ओपन किया है सेक्टर 50 मेट्रो स्टेशन जिसको बोला गया है प्राइड स्टेशन जो कि डेडिकेट किया गया है ट्रांसजेंडर कम्युनिटीज़ को। यहाँ पे 6 मेंबर्स जो हैं इस कम्युनिटीज़ के वह रिक्रूट किए गए हैं नोएडा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के द्वारा, जो अभी ट्रेनिंग और काम करेंगे आगे चलकर, अभी मतलब उनकी ट्रेनिंग चल रही है। ये जो स्टेशन है इसका नाम जो है वो प्राइड रखा गया है क्योंकि इट फील एक्सट्रीमली प्राउड, यह बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रहे हैं, ठीक है, और प्राउड की ही बात है क्योंकि यहाँ पर जो प्रिविलेजेस जो दी गई है वह ट्रांसजेंडर कम्युनिटीज़ के जो क्वालिफाइड मेंबर्स हैं उनको प्रिविलेजेस दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डोबरा चांठी निलंबन पुल खबरों में है, यह किस राज्य में है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तराखंड में स्थित है डोबरा चांठी निलंबन सस्पेंशन ब्रिज। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है, उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इनॉग्रेट किया है 725 मीटर लंबा डोबरा चांठी सस्पेंशन ब्रिज और यह जो ब्रिज है उसे टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में इनॉग्रेशन किया गया है। अगर हम कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो उत्तराखंड में नेशनल पार्क है Jim Corbett national park, Gangotri, Gobind, Nanda Devi, Rajaji valley of flowers national park. CM Trivendra Singh Rawat, governor Baby Rani Maurya. Next question है, हाल ही में किस राज्य का चिड़ियाघर बचाए गए विदेशी जानवरों के लिए घर बन गया है? Recently which state zoo become home for rescued exotic animal? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी असम। जो गुवाहाटी का जो जू है, ठीक है, वह जितने भी विदेशी जानवर जिन्हें अभी बचाया जाता है, ठीक है, rescue operation, rescue exotic operation के थ्रू उनके लिए घर बन गया है।
गुवाहाटी जू जो है वह रेस्क्यूड एग्जॉटिक एनिमल, जो भी रेस्क्यू के द्वारा जो एनिमल्स पकड़े जाते हैं, ठीक है, स्मगलिंग वगैरह की जाती है और उसके बाद उन्हें गवर्नमेंट के द्वारा पकड़ा जाता है, उन एनिमल्स उन एनिमल्स के लिए जो घर बन गया है वह गुवाहाटी का जू बन गया है। कुछ रिवीजन असम के बारे में। असम गवर्नमेंट ने अभी रीलॉन्च की है स्वयं स्कीम। स्वयं की फुल फॉर्म है स्वामी विवेकानंद असम यूथ एम्पावरमेंट। असम ने ही लॉन्च किया मुख्यमंत्री ग्रामा परिवहन अचौनी योजना। यहाँ पर ही इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट का भी इनॉग्रेशन किया गया है। चार चपौरीस, ठीक है, यह असम के से ही रिलेटेड है। मूंगा सिल्क जो है वह असम से रिलेटेड है। चीफ मिनिस्टर जो है असम के, उन्होंने लॉन्च किया एक पोर्टल, इस पोर्टल का नाम है कृतज्ञता। नेक्स्ट है मोबाइल ऐप भी डेवलप की गई जिसका नाम है विजिट असम। असम ने अनाउंस किया है कि वह एक न्यू स्कीम लेकर आएगा, पर्यटन संजीवनी स्कीम। असम ने ही लॉन्च किया स्वनिर्भर नारी स्कीम। इंडिया का पहला multi modal logistic park setup किया जा रहा है असम में। याद रखना यह मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है। असम जो है वह थर्ड स्टेट है जिसने ट्रांसजेंडर को, सॉरी, यह असम जो है वह फर्स्ट स्टेट है जिसने ऐड किया है ट्रांसजेंडर को एज ए जेंडर ऑप्शन अपने स्टेट सर्विस एग्जाम के एप्लीकेशन फॉर्म में। याद रखना फर्स्ट स्टेट, शायद मैंने थर्ड बोल दिया था। नेशनल पार्क यहाँ पर काजीरंगा, मानस, डिब्रू, नामेरी, औरंग और रामसर साइट है यहाँ पर डीपर व्हील। प्रोफेसर जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं और सर्वानंद सोनोवाल गवर और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं असम के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन को नेशनल लीगल सर्विस डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, 9 नवंबर को नेशनल लीगल सर्विस डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। नेशनल लीगल सर्विस डे 2020 जिसे 9 नवंबर 2020 को ऑब्जर्व किया जा रहा है। नेशनल लीगल सर्विस डे जो कि याद मतलब ये सेलिब्रेट किया जाता है, कमेमोरेट किया जाता है Indian legal service authority act 1987 के इनैक्टमेंट के रूप में। इसका एम जो है वह यह है कि जितने भी नीडी, पुअर और वीकर सेक्शंस जो हैं सोसाइटी में, उन्हें लीगल फ्री और लीगल एडवाइस प्रोवाइड करना। इसे पहली बार ऑब्जर्व किया गया था 1995 में। NALSA national legal service authority जो कि कॉन्स्टिट्यूट हुई है Indian legal service authority act 1987 के तहत ही। यह प्रोवाइड करती है free legal service weaker section को सोसाइटीज़ के। यह ऑर्गेनाइज करती है नालसा जो है वह ऑर्गेनाइज करती है लोक अदालत, जिसमें फ्रेंडली सेटलमेंट किए जाते हैं डिस्प्यूट से रिलेटेड।
और कल के रिविजन्स के आंसर, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के चेयरपर्सन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है option B M M Kutty. Actually एक नया कमीशन बनाया गया है air quality management in national capital region के के लिए कमीशन सेटअप किया गया, जिसके चेयरपर्सन जो है वो एम एम कुटी है। पहला क्वेश्चन गलत है क्योंकि अंडमान एंड निकोबार कमांड जो है, ठीक है, वह इंडियन मिलिट्री की कंडक्ट करेगी एक ट्राई सर्विस एक्सरसाइज जिसका नाम है बुल स्ट्राइक। तो बुल स्ट्राइक एक्सरसाइज कंडक्ट की जा रही है अंडमान एंड निकोबार कमांड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो गलत है क्योंकि इंडिया ने सक्सेसफुली लॉन्च किया है earth observation satellite E O S zero one. Next जो है वो भी गलत है क्योंकि केरला में ही largest care and cure centre जो है एलिफेंट्स के लिए बनाया जा रहा है। नेक्स्ट भी गलत है क्योंकि बांग्लादेश ने ओपन किया है मदरसा ट्रांसजेंडर मुस्लिम्स के लिए। और आप सभी के लिए क्वेश्चंस हैं, किस राज्य ने मछली पकड़ने वाले समुदाय के लिए पर्यावरण स्थायी कार्यक्रम परिवर्तनम शुरू किया है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। नॉन रिविजन्स के क्वेश्चंस आपके लिए। पहला क्वेश्चन है, अटल इनोवेशन मिशन जिन्होंने कोलैबोरेशन किया है क्या जापान के साथ, दोनों मिलकर लॉन्च करेंगे M series innovation programme 3.0। Next question है, इंडिया का पहला solar based integrated multi model multi village water supply project क्या यह आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है रोप पैक्स टर्मिनल गुजरात में। अगला क्वेश्चन है, कमला हैरिस क्या यह यूनाइटेड स्टेट्स की 2020 की प्रेसिडेंट इलेक्टेड हुई हैं? आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.